नमस्कार दोस्तों मैं आपका सोनो सेनी दिपिका मार्बल मूर्ती मकराना से आज के वीडियो में मैं आपके लिए लेके आया हूँ गणपती जी की मकराना वाइट मार्बल से बनी हुई मूर्ती जी हाँ ये मूर्ती प्यूर मकराना वाइट मार्वल से बनी हुई है इसके अंदर कहीं पर भी कोई दाग नहीं है यानि ये बेदाग वाइट कलर की मकराना मार्वल से बनी हुई मूर्ती है और इसमें शांगदार और उच्छ क्वालिटी के गडाई और उच्छ क्वालिटी के कलर औ को लेमिनेशन का इस्तِमाल किया गया है ये आम तोर पर मक्राना में बनने वाले पसंद की जाने वाली मुर्तियों में से एक है और इसकी साइज भी इतनी स्टेंडर है कि इंडिया में ये साय सिब्स जादा यूज़ की जाती है इंदुस्तान के मंदीरों में तो आईए जानते हैं इसकी साइज और मूर्टी के स्पेशिफिकिशन के बारे में इसके अंदर इस्टोन जो यूज़ हुआ है वो मकरना वाइट मार्बल यूज़ हुआ है इसकी हाइट 36 इंच यानि 3 फिट है इसकी प्राइज 70,000 रुपे आती है और ये एकदम शांदार और उच्च क्वालिटी की मकरना मार्बल से बनी हुई मूर्टी है आपको जब भी किसी भी परकार की मकरना मार्बल से बनी हुई मूर्टी की रिक्वार्मेंट हो तो आप हम से एक बार जरूर समपर करें आपको ऐसी तरीके की शांदार मकरना मार्बल से मूर्ठी बना के हम देंगे और वो भी आपके रिजनेबल प्राइज में और आपको मूर्थियों के बारे में सारी जानकार देंगे जिसे आपके प्राइजनेस के बारे में कोई इशू नहीं होगा अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें और अपने विचार कमेंट बॉक्स में देता कि हमें आगामी वीडियो में आपके विचार मिल सके और हम आपके लिए अच्छी से अच्छी मकराना वार्वल मूर्थियों के बारके में जानकर इला सकें